Hey foodies, welcome back to my channel. आज बच्चों की बड़ी डिमांड थी कि उन्हें noodles खाना है, लेकिन मैंने जैसे ही देखा कि घर में तो noodles है ही नहीं तो मैंने सोचा क्यों ना मैं इसे घर पे ही बनाऊँ। तो अगर आप भी मेरी इस recipe को ट्राई करना चाहते हैं या फिर आप भी घर पे ही noodles बनाना चाहते हैं तो मेरे साथ वीडियो के एंड तक बने रहिए। चलिए फिर शुरू करते हैं आज का ये वीडियो। तो यहाँ पर मेरे पास थोड़ा सा आटा बचा हुआ था, अगर आपके पास नहीं है तो आप फिर से डो लगा लीजिए आटे का। और इस तरह से हमें उसे बड़ी रोटी बेल लेनी है। जैसे आप रोटियाँ बनाते हैं ना, बिल्कुल उसी तरह से रोटी जो है ना वो पतली होनी चाहिए। और इस तरह से इसके एजेस हटा लीजिए। इसके बाद हम इसकी पतली पतली लेयर काट लेंगे, मोटी बिल्कुल भी ना हो, बिल्कुल पतली पतली। और अच्छे से हमें इसके ऊपर ऑयल ग्रीस करना है ताकि ये आपस में चिपके ना। अगर आप तेल नहीं लगाएँगे ना तो ये आपस में फिर से डो बन के तैयार हो जाएगा। इसके बाद मैंने यहाँ पर पानी जो है ना पहले से ही गर्म करने रख दिया था, उसमें डाल देंगे हम ये noodles और साथ में हम डालेंगे इसमें थोड़ा सा नमक। और इसके बाद इसे हम बॉईल करेंगे करीबन पाँच से सात मिनट के लिए। इससे ज़्यादा हमें इसे नहीं उबालना है, नहीं तो क्या होगा ना, ये ओवर कुक हो जाएँगे। तो बस इसके बाद इसे निकाल लें और अच्छे से ठंडे पानी से वॉश कर लें ताकि जो इसका cooking प्रोसीजर है ना वो रुक जाए। वॉश करने के बाद एक काम और ज़रूर करें कि इसमें से हल्का सा तेल लगा दे ताकि ये आपस में चिपके ना। इसके बाद हम पैन में डालेंगे एक चम्मच तेल, साथ में डालेंगे हम बारीक कटी हुई प्याज, थोड़ा सा फ्राई करेंगे। उसके बाद हम इसमें डाल देंगे लहसुन बारीक कटा हुआ और बस इसके बाद हम इसमें डालेंगे हरी वाली शिमला मिर्च, लाल वाली शिमला मिर्च डालेंगे, साथ में डालेंगे हम येलो वाली शिमला मिर्च। अगर आपके पास नहीं है तो आप इसके बगैर भी बना सकते हैं। जितनी भी जो भी वेजिटेबल्स है ना आप वो इसमें डाल दीजिए। बस इसके बाद हमें डालना है एक छोटा चम्मच ब्लैक पेपर पाउडर और एक छोटा चम्मच हमें रेड चिली पाउडर डालना है। इसके बाद मैंने दो बड़े चम्मच टमाटो केचप लिया था, वो मैंने इसमें डाल दिया। सॉरी, मैंने वही वाली कटोरी यूज़ कर ली। और एक छोटा चम्मच मैंने सोया सॉस डाला था और एक छोटा चम्मच ही मैंने विनेगर डाला था। नमक हम यहाँ पर ज़्यादा नहीं डालेंगे क्योंकि जो सॉसेस होते हैं ना उसमें ऑलरेडी नमक रहता है, तो नमक आप इसमें थोड़ा ही डालिए। इसके बाद जो हमने noodles तैयार किए थे ना वो हम इसमें डाल देंगे और अच्छे से हमें इसे टॉस कर लेना है। एक से दो मिनट हम इसे हाई फ्लेम पर चलाएँगे क्योंकि हमने इसमें डाले हैं वेजिटेबल्स और साथ में हमने सॉसेस डाले हैं तो वो अच्छे से नूडल के साथ मिक्स हो जाएँ। इसके बाद हम गार्निश करेंगे इसे हरे धनिए से। अगर आपके पास स्प्रिंग अनियन है तो आप वो भी इसमें डाल दीजिए। बिलीव मी, बच्चों को तो लगा ही नहीं कि मैंने इसे बचे हुए आटे से बनाया है और साथ में ये बहुत ज़्यादा healthy है। recipe पसंद आई हो तो प्लीज़ अपना फीडबैक मेरे साथ ज़रूर शेयर करें और मेरे चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब करना बिल्कुल भी ना भूलें। Thanks for watching, happy cooking और हाँ, ट्राई ज़रूर कीजिएगा।